हेलो फ्रेंड्स, सबको नमस्ते, किरन सूद के चैनल पर आप सबका स्वागत है, आज हम आपको एक और नई वीडियो लेकर रहाएं हैं, तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं फिंगर मिल Interestingly के बनाने वाले हैं आज हम डाइवुटिज वालों के लिए स्पैर्शल के केख है यह, तो इसके लिए हमने दो कप लिया है, फिंगर मिल आटा, यह रागी का आटा है, इसी कप का measurement लिया है, एक कप गेहूं का आटा, दो कप रागी का एक कप गेहूं का तो यह 200 ग्राम आट्टा हो जाता है, दोनों मिला आखे, और एक कप अमूल क्रीम, अमूल फ्रेश क्रीम ली है, अगर आपके पास नहीं तो घर की मलाई भी ले सकते हो, एक कप दूद, दूद जितना जरूरत होगी, उतना ही डालेंगे, आधा कप तेल और छुआरे हैं, ये रात भ समच, बेकिंग सोड़ा 1 फोर्थ टी स्पून और 1 फोर्थ टी स्पून नमक, अब छुआरे को दूद डाल के हमने मिक्सी में ग्राइंड करना है, अब इसमें हमने गुड को डाल देना है, और उसको भी मिक्सी में चला लेंगे थोड़ा सा, ताकि गुड भी मेल्ट हो जा अब इसी बॉल में डाल देना हमने टेल, आदा कप टेल है और इसी में हमने क्रीम डाल देनी है, एक कप क्रीम है, इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, चम्मच की साहता से इस तरह से मिक्स कर लें इसको अब रागी काट्टा डाल देंगे इसको हमने पहले भी छाना हुआ है लेकिन फिर से इसको छान लेंगे इसको दो तीन बार छानने से इसकी हवा निकलती हमने पहले भी बहुत सारे केक डाले हैं तो उसमें हमने बताया है कि इसको छानना जरूरी होता है मैदा हो आट्टा हो कोई भी हो. अब इसमें गेहूं काट्टा डाल देंगे, एक कप उसको भी छान लेंगे. अब डाल देंगे बेकिंग पाउडर, इसको भी छानना है, बेकिंग सोड़ा और नमक. सारी चीजों को डाल के अब इसको मिक्स करेंगे, चम्मच की साइता से इस तरह से मिक्स करें और इसको एक ही तरफ फैटना है और जब ये गाड़ा हो जाए तो इसमें हमने थोड़ा-थोड़ा करके दूद डालना है अब इसी तरह से इसको मिक्स करते जाएंगे एक तरफ अब इसको उंगोलियों की साइता से इस तरह से पतला गाड़ा, फिर से थोड़ा दूद डलेगा, एक कब बड़ा, हमने दूद डाल दिया पूरा, अगर जुरूर पड़ेगी तो और दूद ले ले लेंगे, अब इसमें डाल देंगे, चार से पांच ब्रोप्स बनिला एसंस, और इसको फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे, हमें इतना पतला बैटर चाहिए, ना जादा गाड़ा, ना जादा पतला, अब हमने केक टीन लेना है, केक टीन को हमने ही पहले ही इसको त्यार कर लिया, इसमें तेल लगा के, इसमें थोड़ा साटा छिटक के, इसलो इस तरह से जाड़ लिया, इससे क्या होता है, हमारा के गास पर गरम होने रख दिया सीम मांच पर, अब हमने इस केक टिन को रेत के उपर रख देना है, अगर आपके पास यह बरतन न हो तो आप तब हेपर रेत रखे, किसी विळल मूनियमまだ न मे इसको बना सकते हो, गास को हमने सीम ही रखना और 45 मिनट तक इसको बेख होने देना ह केक को रखे विए 45 मिनट हो चुके है अब इसको चेक करेंगे तूथ्पिक की साइता से चेक करेंगे इस तरह से देखेंगे तूथ्पिक स हमारी साफ निकल आये तो केक पक चुका है अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसी रेट के ऊपर 2-3 मिनट रहने देंगे उसके अच्छी तरह से निकल चुका है, तो केक हमारा खाने के लिए तयार है, बहुती स्पॉंजी केक बना है, और डाइबिटीक स्पेशल है, ये सुगर फ्री केक है, तो आप बना सकते हो जब मर्जी नाष्टे में खाएं, सबके लिए अच्छा है, और हेल्दी भी है, ये राग कर सकते हो, थैंक्स फोर वाचिंग, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया, तो फ्लीज कर दे, लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें, इसी तरह नई नई वीडियो आपको देते रहेंगे, थैंक यू